यह मानना है, मैं सबसे पहले तो एक बात कहना चाहूँगी, अपने देश वासियों से कहना चाहूँगी, में Voting तो अलग है, यह matter ही अलग है पहली बात तो यह कि हमें न वोटिंग देने से पहले समझे कौन सा नेता क्या है, क्या कर रहा है में भी अगर मुझे मिल जाए कि मैं भी अगर पॉलिटिक्स में खड़ी हो जाओं तो मैं भी सबसे पहले शायद अपनी जेब बना चाहूंगे क्योंकि ये इंडिया की मेंटिलिटी हो चुकी है सेकेंड बात कांग्रेस का में भी शायद 1971 से ये नारा है कि गरीबी हटाओं तो वो तो हमें और गरीब बना रहा है यार हमें और गरीब बना रहा है हमें नाली का कीड़ा बना के रख दिया है उसने कि आप लोग यहीं ठीक हो बस मुझे वोट करो कमाओ मत में 72 रजान आप लोग को दे रहा हूं आपको अपाइस बना रहा हूं आपको काम करने की जरुद नहीं है नो नीडिट या वर्क कांग्रेस इतने दिनों तो राज करते आई हैं इमान दरी से मुझे बता दीजे आप करेप्शन सबसे ज़्यादा बड़ा उन्होंने हमारे खून में डाल दिया करेप्शन उन्होंने सिखाया हमें क्योंकि अंग्रेजों से उन्होंने ही सिखा ठीक है उन्होंने हमें सिख वर्क करने के लिए नहीं कहता हूँ कहता है रेडी लगाओ दबा के यार गरीबी बढ़ाओ जितनी बढ़ा सकते हो गरीबी हटाओ मत मैं भी एक टीचियर हूँ मेरा कामी पॉल्टिक्स पढ़ाना है मैंने जसको डैप्थ में जाकर घहराईयों से देखा है आप बिलीब कर स यह बिल्कुल जस्ट चेंज हुआ है जब इंद्रा गांदी ने अमर्जेंसी लगाई थी न और अमर्जेंसी सबसे गलत टॉपिक था यह आप सब जानते हैं अगर पाल्टिक्स के स्टुडेंट्स हैं आप लोग उन्होंने एक नारा दिया था गरीबी हटाओ प्लीज मु मुझे तो लगता है यार मैं एक जोपड़ पटी से जारी हो दूसरी बना लेती हूं कम से गा मुझे कांग्रेस बातार हजार दो देगा सच बताए सर अगर मैं गलत हूँ रॉंग हूँ तो मुझे बता आप सब कहते हैं मोधी हटाओ मोधी क्यों हटाओ मुझे जवाब च से में बैंक को जोड़ दिया किलिया क्यों जोड़ा ताकि सब की कमाई पता चले कितनी है और जीनोंने दवा रखा है जिनोंने दवा रखा है वो कम 10,000 लेके गूमते हैं सर वो पैसे निकाले नहीं पारे हिसाब देना पड़ेगा रहूल गादी ने आज कहा है रहूल इस नाम की चीज नहीं है जीरो है निल है दूसरों पर कूते हैं